अबल अटाक से कोहराम मचा दिया है नेतन याहू को समझ नहीं आ रहा कि हिजबुल्ला रे इस्राइल के मिसाइल हेटक्वाटर को कैसे आखर उड़ा दिया उड़ा दिया इस्राइल का मिसाइल हेटक्वाटर पिछले 72 घंटे में हिजबुल्ला के हमलों ने साबित कर दिया है कि जंग के मैदान में हिजबुल्ला लड़ा के इस्राइली सेना पर बहुत भारी साबित हो रहे हैं इसराइली सेना भले ही दावा करे कि उसने दक्षिनी लिबनान में हिजबुला की कमर तोड़ कर रख दी है लेकिन हकीकत में जमीन पर अब बाजी पलटती नदर आ रही है ऐसा लग रहा है कि 11 महीने की जंग में हिजबुला ने पीम नेतनियाहू और उनके कमांडरों के वार प्लान को डिकोट करके उसकी धज्जियां उड़ाना शुरू कर दी है हिजबुला का सबसे ताजा हमला इसराइल के सफाद में हुआ जहां IDF का एक गुप तड़ा मौजूद था हिजबुला का दावा है कि उसने तिब्रियास जील के उत्तर पश्चिम में स्थित इसराइली सेना के मिसाइल हिटकोटर को बहानक ड्रोन हमलों से तभा और बरबाद कर दिया है IDF के गुप तड़्डे पर धमा का मार दिये इसराइली हम आपको एनिमेशन के जरीए दिखाते हैं कि आखिर हिजबुला हमले पर क्या दावा कर रहा है दावों के मताबिक हिजबुला की ड्रोन यूनिट ने इसराइल के मिसाइल हिटकोटर को तबह कर डाला है हिजबुला का दावा है कि इसराइल ने सफाद में एक गुप्त मिसाइल अड़ा बना रखा था जिसमें हजारों की तादाद में मिसाइले मौजूद थी हिजबुला ने सटीक और पकी खुफिया जानकारी के आधार पर अचानक भीशन ड्रोन हमले किये हैं जिसमें इसराइल के मिसाइल हिटकोर्टर को पूरी तरहां से उड़ा दिया गया है इस हमले में कैई इसराइली सेनिकों के मारे जाने की भी खबर आ रही है वसलत इला दाखिल काईद फकनत गल्लोत वकाईद आईशीमा इसराइली सेना ने हिजबुला के दावो पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है इसराइली सेना अभी भी दक्षणी लिबनान पर भीशन हवाई हमले करने में जूटी है पीम नेतन याहू भी हिजबुला के हमलों पर चुपपी सादे बैठे है लेकिन हिजबुला ने यूरोपियन और मिडिली इस्ट के टॉप सूत्रों से पता लगाने का दावा किया है कि उसके हमले से इसराइली सेना को भारी नुक्सान हो रहा है अब आप ये देखिए कि हिजबुला लड़ा के इसराइली मिजाइल डीपो को उड़ाने पर और क्या-क्या दावे कर रहे है हिजबुला के दावों के मताविक 15 सितंबर यानी शनिवार को उसने इसराइली सेनने अड़े पर हमला किया है हिजबुला ने कहा कि उसने आईडियेफ के तोप खाने और मिजाइल इकाई के मुख्याले को पूरी तरहां से बरबाद कर डाला है दावा किया जा रहा है कि लगबक 11 महीने की घज़ा और लिबनान जंग में पहली बार इसराइल के गुप तडड़े का पता इसराइल के दुश्मनों को लगा है इसराइल के खिलाब दक्षणी लिबनान के अल एहम दी और कफर रूमा ने सहित लिबनानी शेहरों पर हमले के जवाब के तौर पर भीशन हमला किया है इसराइली सेनने ठिकानों पर किया है हिजबुल्ला का हमला होते ही इसराइल के अवीविम, एलिफलेंट, कोराजिम विरेड, अनमोन, कबजे वाले शहर सफाद, अमूका, डाल्टन और ब्रिये में जोरदार साइरन बजने लगे थे वहें हिजबुल्ला लड़ाकों ने रोस्यत अलालम में इसराइली सेनने अड़े के पास एक इसराइली मरकावा टैंग को आंटी टैंग गाइडिड मिसाइल से तबहा करने का दावा किया है अब ऐसे हालात में सवाल उट रही है कि आखिर इसराइली सेना और नेतन याहू किस आधार पर दावा कर रहे हैं कि इसराइली सेना गजा से लेकर लेकर लबनान तक जग जीत रही है जबकि इस्राइल के मिसाइल हिट कौर्टर को तभा करने से पहले हिजबुल्ला लड़ा के एक बड़े हमले में इस्राइल के 22 सेनिकों को मारने का दावा कर चुके हैं इस्राइली सेना पर ऐसा खुंखार और बेरहम हमला किया कि इस्राइल के प्रधान मंत्री नेतन याहू और रक्षा मंत्री यॉफ गैलन्ट के होश फाक्ता हो गए इस्राइल को रत्ती बर उम्मीद नहीं थी कि हिस्बुल्ला तेलवीव के पास इस्राइली सेना के गिलोट बेस को तभा कर सकता है इस्बुल्ला के चीफ नसुरल्ला ने डंके की चोट पर दावा किया है कि हिस्बुल्ला ने रॉकेट और ड्रोन हमलों से इस्राइल के 22 सेनिकों कुमार डाला है हिस्बुल्ला को कमजोर समझना शायद इस्राइली सेना की सबसे बड़ी भूल साबित हो चुकी है इस्राइली सेना बेशक गाजा के साथ साथ लिबनान पर घातक हमले कर रही हो लेकिन खुद इस्राइल के टॉप सेनने अफसर चितावनी दे रहे हैं कि हिजबुल्ला को हमास समझना इस्राइली सेना की बड़ी भूल साबित हो सकती है हम आपको इसराइल के इसराइली रिजर्व मेजर जनरल यिजजाग ब्रिक के बयान और चिताबनी दिखाते हैं जिसमें वो साफ साफ संकेत दे रहे हैं कि हिजबुल्ला के सफाय के चक्कर में कहीं इसराइल का ही सफाया ना हो जाए रिजर्व मेजर जनरल यजजाग ब्रिक का साफ कहना है कि अगर लिबनान से सीधी और बड़ी जंग इसराइल ने की तो हिजबुल्ला इसराइल के तेलवीव गुजडैन को तबहा कर सकती है इसराइली जनरल ने यहां तक कहा कि अगर इसराइल ने लिबनान के साथ युद को आगे बढ़ाने का फैसला किया तो इसके गंभीर परिणाम भुगतने होंगे उन्होंने यहां तक कहा कि इसराइली सेना के टॉप अफसरों की बात निरर्थक होती जा रही है इस्राइली चैनल 12 के साथ एक इंट्रव्यू में इस्राइली जनरल प्रिक ने यहां तक कह दिया कि हिजबुला पर हमले का जूटा प्रचार बंद करें क्योंकि इस्राइली सेना काफी चोटी है इस्राइली सेना के पास सिर्फ 6 डिविजन है जो हमास तक को खत्म नहीं कर सकती है ऐसे हालात में लेबनान में हिजबुल्ला से सीधी जंग इसराइली सेना की 6 डिमिजन नहीं कर पाएगी और लेबनान युद इसराइल के वजूद पर बहुत भारी पढ़ सकता है पिछले 100 गंटे में हिजबुल्ला ने इसराइल के गिलॉट बेस में हमला करके 22 इसराइली सेनी को कुमार डाला है और अब इसराइल के सफाद में पूरा मिसाइल हेट पॉर्टर उडा कर हिजबुल्ला ने इसराइली सेना की हालत खराप करके रख दी है अब देखना होगा इसराइल हिजबुल्ला के हमलों का बदला कैसे लेता है और कैसे लंबी खीचती जंग को लेकर कहा जा रहा है कि इसका नतीजा बस आने ही वाला है गाजा में बीच गई मौत की चादर नेतनियाहू की फौज का आपरेशन सर्वविनाश एक्टिवेट 18 लोगों की होगी मौत 40 से ज़ादा होगे घायल अब तक 41 हजार से ज़ादा फिलिस्तिनियों की मौत 80 हजार से ज़ादा घाय दुनिया ने ऐसी क्रूर जंग नहीं देखी होगी गाजा में इसराइली डिफेंस फोस्त ने ताजा हमला किया है यह हमला देक्षणी गाजा में हुआ है इसराइली सेना ने एक स्कूल को निशाना बना कर जबरदस्त बंबारी की है गाजा के जिस स्कूल में यह हमला हुआ है वहाँ ज़ादा तर विस्थापित लोग शरणन लिये हुए थे इस हमले में बच्चे भी मारे गए है जमीन का सीना चीर कर गाजा में जिद्गी बचानी के जद्दो जहद बता रही है कि यह जंग इनसानियत पर कीस खदर भारी पड़ रही है इसके अलावा खान यूनीस में इसराइल हमास युद्ध स्विस्थापित फिलिस्तिनियों के लिए बने एक श्रिविर को निशाना बनाया गया इसराइल के प्रधार्मत्री बेनियामी नितनयाहु जल्दी में है गाजा को मिठी में मिला देने की जल्दी में नितनयाहु की फौज ने गाजा पर हमले और तीज कर दिये है नितनयाहु की जल्दी की कई वज़े है पहली वज़ा, ग्यारा महीनों की लंबी जंग से इसराइल की जनता उकता चुकी है दूसरी वज़ा, नेतनियाहु को लेकर इसराइल की जनता इस वर विमर्ष कर रही है कि वो बंधक संकर सुलजाने में फेल साबित हुए हैं तीसरी वज़ा, नेतनियाहु के खिलाफ उनकी कैबिनेट में भी विरोध की आवाजे उठने लगी हैं चौती वज़ा, नेतनियाहु के खिलाफ इसराइल में विरोध प्रदर्शन शुरू हो चुके हैं पांचवी वज़ा इंटरनेशनल बिरादरी सेने तन्याहू पर आम फिलिस्तिनियों की मौत को लेकर सवाल उठे हैं वो लोग जिनका इसे युद्ध से कोई लेना देना नहीं है वो भी जंग के मलबू में कुछ इसकदर दबे हुए हैं जहां रहना तो छोड़िये सांस लेना भी मुश्किल हो रहा है गाजा का हाल यह है वहाँ जीने के लिए जरूरी चीजें तो लगवाख खत्म ही हो गई है मरने के बाद दफनाने तक की जग़ा भी कम पड़ती दिख रही है 23 लाक की आबादी हर पल मौत की आशंका में जीने को वीवर्श है 7 अक्टूबर 2023 से ही घाजा में तकरीबन हर रोज इसराइली आपरेशन हो रहा है यो धविराम के लिए कई दोर की बादचित भी बे नतीजा रही है फिलहाल ये जंग कब थमेगी इसके कोई आसार नजर नहीं आ रहे है यही वज़ा है कि इसराइल के तेल अवीब में बंधकों की रहाई की मांग तेज हो गई है इसराइल में शर निवार को हजारों पदेशन कारियों ने सेना मुक्छाले और दूसरे सरकारी अमारतों पर धावा बोल दिया इस दोरान पदेशन कारियों ने प्रधान मिंतर नतनियाहु के खिलाप नारेबाजी की और गाजा में बंधक बनाएगे सौ से ज़ादा बंदकों की रिहाई के लिए हमास के साथ शांती बनाने का दबाव डाला कई लोगों ने समझोता करने में विफलता के लिए पी-म ने तन्याहो को जिम्यदा ठहराया क्योंकि उन्हें लगा कि युद्ध के धुरा उन्हें सत्ता में बने रहने में मदद मिलेगी इस धुरार पदेशन कारियों ने शहर के एक पूल पर चक का जाम कर दिया यातायाद विवस्था भी छप हो गई पदर्शनकारियों में अब वो लोग भी शामिल थे जिनके अपने हमास के चंगुल में बंधक है इस दोरा नाराज पदर्शनकारियों ने गुलावी धूए वाले पटाके जला कर और बंधकों की तस्वीरों के साथ अपना विरोध दर्च कराया ये भी कहा कि जब तक बंधकों की रिहाई नहीं हो जाती उनका विरोध पदर्शन जारी रहेगा साथ अक्टुबट दो हज़ातेईस को हमास के लड़ाकों ने इसराइल में घुसकर 250 इसराइली और विदेशी नागरिकों को बंधक बना लिया था इसराइल ने युद्ध छेड़ दिया लेकिन बंधक शुड़ाने की कोशश में अब तक 41,000 से ज़्यादा फिलिस्तिनी मारे जा चुके हैं और जिस हमास के अंतिम आतंकी के मारे जाने तक जंग जारी रखने का नेतनाहू ऐलान कर रहे हैं वो हमास का आखरी आतंकी अब भी इसराइली डिफेंस फोस की बंदूक की खूली से बहुत दूर दिख रहा है जाहिरे नेतन्याहू मुश्किल में है सयूक्त अरब अमिरात में भी इसराइल से मुखेरा यूएई ने कहा है कि अगर इसराइल अलग फिलिस्तीन देश नहीं बना था तो वो जंग के बाद के उनके प्लैन का समर्था नहीं करेंगे यूएई के विदेश मंत्री अब्दुल्ला बिन जायद अल्रहान ने सोशल मेडिया पर इसकी जानकारी दी एस्राइली पीम नेतरियाहू ने मैी में जंग के बाद गजा के लिए प्लैन जारी किया था नेतरियाहू का कहना है कि इसके जरीय चास होगा प्लैन जंग खत्म होने की तारीख सेलेकर साल 2035 तक के लिए था इसे तीन स्तुरू में वाटा गया था प्लैन के मताबिक गाजा में इसराइल गब्जे के बाद फिलिस्तीन की सरकार होगी इसे हीवेई साओधी अरब, मिश, बहरीन और जौडन जैसे अरब देशों का एक गडबंदन मौनिचर करेगा इसराइली प्लैन में गाजा के पोर्ट्स में निवेश से लेकर सौर उर्ज़ा और इलेक्टिक कारों की मैनुफैक्टरिंग जैसी कई योजनाओं का जिकर है नेतर्याहो की तरफ से गाजा के भविश्र के लिए प्लैन जारी करने के बाद उनके रक्षा मंत्री योग गैलन्ट ने इससे नकाद दिया था योग गैलन्ट ने इसराइली पी-म को चेतावनी डी थी कि वो फिलिस्तिनी जमीन पर कभी भी इसराइल का शासन नहीं होने देंगे गैलन्ट का बयान सुनिए हमास के बाद गाजा का सित तभी मुम्किन है जब यहां फिलिस्तिन के लोग ही अंतराश्री सबुदाई की मदद से सत्ता संभाले अगर सरकार ने सही समय पर गाजा के लिए हमास का विकल्प नहीं ढूंडा तो इसराइल का मिलिटरी ऑपरेशन कमजोर पड़ जाएगा हमास फिर से अपनी जड़े जमाना शुरू करते का नेतनयाहो के समर्थन में खड़े अमेरिका में चुनाओ का माहौल है और बाइडन के पार्टी की विदाई के बाद ट्रम्प सत्तासीन होते हैं तो युद्ध की सूरत पर भी असर पड़ना तैह है स्यूगत अरब अमिराद जैसे देश अमेरिका के कहे में ही काम करते हैं और स्यूगत अरब अमिराद अगर ये कह रहा है कि वो नेतनयाहो के प्लैन से इतिफाक नहीं रखता है तो इसका मतलब है कि अपने समर्थक देशों के बीच ही नेतनयाहो गिर चुके हैं सवाल फिर वही घुम्पिर कर खड़ा होता है कि इसराइल हमास युद्ध आखिर कब तक जहां तक इसराइली बंदकों को हमास के खबजे से चुड़ाने की बात है या संपूर्ण गाजा को जम इंदोज कर देना होगा क्योंकि यहां से नेतनयाहो पीछे हटे तो घर में इसराइली उनके साथ चाहे जो वेवहार करें अरब देश इसराइल के खीचे खड़म को एक कमजोर देश की निशानी से ज्यादा कुछ नहीं मानेगा जो भविश्र में इसराइली के लिए आज से भी बड़ा संकट पैदा करने वाला हो सकता है